कैप्टन संजय पराशर ने अपनी गृह क्षेत्र जसवां-परागपुर में मेडिकल कैंपों का अर्धशतक लगा दिया है। सलेटी गांव में संजय पराशर ने पचासवें स्वास्थ्य शिविर का आयोजन किया। इस कैंप में 503 लाभार्थियों ने अपनी उपस्थिति दर्ज कराई और अब संजय पराशर द्वारा अगले शिविरों का आयोजन 2 अप्रैल को नाहन, नगरोटा और 3 अप्रैल को नलसोहा पंचायतों में किया जाएगा। संजय पराशर ने इस दौरान कहा कि पिछले वर्ष 24 फरवरी को मेडिकल कैंप लगाने की शुरुआत स्वाना गाँव से की थी। इसके बाद रोड़ी, कोड़ी और रिड़ी कुठेड़ा में स्वास्थ्य शिविर लगाए गए, लेकिन बीच में ही कोरोना की दूसरी लहर के हावी होने के बाद शिविरों का आयोजन कुछ समय के लिए रोकना पड़ा। संजय पराशर ने कहा कि साढ़े तीन माह के अंतराल के बाद जब दोबारा मेडिकल कैंपों की अनुमति स्वास्थ्य विभाग ने देनी शुरू की तो फिर पीछे मुड़कर नहीं देखा। एक माह में चार से छह से स्वास्थ्य शिविर विभिन्न गाँव में लगाते रहे। अभी मार्च में सत्रह शिविरों का आयोजन कर चुके हैं तो अप्रैल माह में भी सत्रह ही मेडिकल कैंपों का आयोजन होने जा रहा है। जसवां-परागपुर क्षेत्र को मोतियाबिंद मुक्त करने के लिए अपने संसाधनों से क्षेत्र की हर पंचायत में स्वास्थ्य शिविर आयोजित करने का निर्णय लिया है। वहीं पांच पंचायतें ऐसी भी रहेंगी जहां दो बार कैंप लगेंगे। संजय पराशर ने कहा कि क्षेत्र को मोतियाबिंद से मुक्ति दिलाने के लिए उनका लक्ष्य और संकल्प पूरा होता दिखाई दे रहा है। इसमें स्थानीय वासियों का भरपूर सहयोग रहा है। संजय पराशर ने बताया कि बाहर से आने वाले लाभार्थियों की सेवा में गाँव के वासी समर्पित रहे और उन्होंने शिविरों में कार सेवा करके व्यवस्था को बनाए रखा। वहीं सलेटी के मेडिकल कैंप में 311 ने अपनी आंखों की तो इक्यासी मरीजों ने कानों की जांच कराई। शिविर में एक सौ नवासी को निःशुल्क चश्मे प्रदान किए गए और 205 मरीजों को आंखों की दवाई दी गई। कैंप में आए इकतालीस मरीजों को चिकित्सा विशेषज्ञों ने मोतियाबिंद की बीमारी से ग्रस्त बताया और अब इन मरीजों के ऑपरेशन कांगड़ा के निजी अस्पताल में करवाए जाएंगे। शिविर में चवालीस मरीजों को कानों की निःशुल्क मशीनें दी गई तो उनसठ को कानों की दवाई उपलब्ध कराई गई। कैंप में पहुंची छियासी महिलाओं को फ्री सैनिटरी पैड्स भी वितरित किए गए। बारह परिवारों के हिमकेयर कार्ड पंजीकृत करवाने के लिए तमाम औपचारिकताएं पूरी की गई। कैंप में पहुंचे भिंडला गांव के केहर सिंह, किशन चंद, कोहना से चंद किशोर के अलावा रीना कुमारी ने बताया कि कैप्टन पराशर आम जनता की भलाई के लिए बहुत बड़ा कार्य कर चुके हैं। 50 मेडिकल कैंप लोगों की सुविधा के लिए घर द्वार पर लगाए गए हैं और निःशुल्क स्वास्थ्य सुविधाएं इन कैंपों में संजय पराशर ने मुहैया करवाई हैं। इसके लिए वो संजय पराशर का आभार व्यक्त करते हैं। तो वहीं बीडीसी सदस्य अनुज शर्मा, पुनौनी पंचायत के उप प्रधान तिलक राज और रक्कड़ के पूर्व प्रधान संजय धीमान ने संजय पराशर द्वारा 50 मेडिकल कैंपों के सफल आयोजन के लिए हार्दिक शुभकामनाएं दी हैं।